अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to sweet and spicy. आज बनाएँगे एक बेहतरीन वेजिटेरियन डिश मटर पनीर। मटर पनीर बनाने के लिए मैंने हाफ़ के जी पनीर लिया है। पनीर घर पर कैसे बनाना है, इसकी रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हाफ़ के जी यानी आधा किलो मैंने मटर भी लिए हैं। ये फ्रोज़न मटर है फ्रीज़र में रखे हुए थे। हमारे यहाँ पर फ्रेश नहीं मिलते हैं, लेकिन अगर फ्रेश मटर इस्तेमाल करेंगे तो टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। दो बड़ी प्याज मैंने फाइनली स्लाइस की है, एकदम अच्छे से स्लाइस की है पतली पतली। पाँच मीडियम साइज़ के टोमेटो का मैंने प्यूरी बना लिया है, इसको मैंने मिक्सर में डालकर पीस लिया है। One tablespoon ginger garlic paste यानी अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है। मसालों में मैंने two teaspoon red chilli powder लिया है, ये आप कम ज़्यादा कर लीजिए आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है। हाफ़ टी स्पून ट्यूमरिक यानी हल्दी पाउडर लिया है। टू टीस्पून मैंने यहाँ पर ये कसूरी मेथी ली है। ये एक टिन मैंने नेस्ले का क्रीम लिया है। आप कोई भी क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं, फ्रेश क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मुट्ठी भर के करीब हरा धनिया लिया है। तेल मुझे तकरीबन एक चौथाई कप यानी क्वार्टर कप की ज़रूरत है और फ्राई करने के लिए मुझे जितना शैलो फ्राई करने के लिए तकरीबन हाफ़ कप की ज़रूरत पड़ेगी और नमक ज़रूरत के हिसाब से लेना है। अब सबसे पहले एक फ्राई पैन में मैंने थोड़ा तेल डालना है। समझ लीजिए तकरीबन हाफ़ कप के करीब तेल डालना है। शैलो फ्राई करने के हिसाब से तेल डालना है। सर्दी की वजह से तेल काफ़ी जमा हुआ है। तेल जब गर्म हो जाए तब उसमें मैंने ये आ, सारे जो पनीर के पीसेस हैं ये मैंने डालना है और इसको शैलो फ्राई करना है। दोनों तरफ़ से या चारों तरफ़ से कह लीजिए अच्छे से इसको शैलो फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। इसका कलर जो है अच्छा सा सुनहरा आ जाना चाहिए। डीप फ्राई करेंगे तो तेल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो जाएगा, इस वजह से हम जो है इसको डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, ज़्यादा तेल में फ्राई नहीं कर रहे हैं। तेज़ आंच पे हम इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब एक तरफ़ से ये फ्राई हो गए हैं, मैंने इसको पलट देना है। ये देखिए, आपको नज़र आ रहा होगा, ये ऐसे गोल्डन ब्राउन जो है हो जाएँगे। तो मैं इसको पलट देती हूँ। एक एक करके मैंने सारे ऐसे ही पलट देना है इसके अंदर। ये सारे पनीर एक तरफ़ से फ्राई हो चुके हैं, अब उसको मैंने दूसरी तरफ़ से फ्राई करके फिर उसको निकाल लेना है। ये दोनों तरफ़ से अच्छे से फ्राई हो गए हैं, अब मैंने इसको संभाल कर निकाल देना है। आँच मैंने स्लो कर ली है और उसके बाद अब मैंने इसको निकाल कर पेपर टॉवल पर डालना है और ऐसे ही मैंने बैचेस में जो है थोड़ा थोड़ा करके जितने इस फ्राई पैन में आ सकते हैं, सारे के सारे पनीर जो है वो फ्राई करना है।
ये सारे पनीर अब फ्राई हो गए हैं। आइए पनीर फ्राई करने के बाद अब हम ग्रेवी की तरफ़ बढ़ते हैं। ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है और उसके अंदर मैंने यही तेल इस्तेमाल करना है जिसमें मैंने पनीर फ्राई किया था। यही तेल जो है वो इनफ हो जाएगा उसके लिए, बस है इतना। तेल जब गर्म हो जाए तब उसके अंदर मैंने ये प्याज डालना है और प्याज को मैंने अच्छे से सौते करना है। आ, पूरा ब्राउन नहीं करना है इसको, बस थोड़ा इसको चलाना है। समझ लीजिए तीन से चार मिनट मैंने इसको तेल में जो है भून लेना है। इस प्याज को भूनते हुए तीन मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं प्याज अभी ब्राउन तो नहीं हुई है लेकिन पक गई है और इसका कच्चापन निकल गया है। स्मूथ हो गई है, सॉफ्ट हो गई है प्याज और हल्की गुलाबी हो गई है। अब ऐसे वक्त में मैंने इसके अंदर जो है ये जो टोमेटो का की प्यूरी बनाकर रखी थी, टोमेटो का पेस्ट बनाकर रखा था, ये पूरा का पूरा डालना है। और इसके साथ में अब मैंने इसको अच्छे से भूनना है, अच्छे से ग्रेवी बनाना है इसकी। इसको पहले हम थोड़ी देर भूनेंगे, उसके बाद इसको ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। प्याज और टमाटो हमने अच्छे से इसके अंदर भून लिया है। अब इसके बाद जो है इसमें टमाटो की वजह से थोड़ा पानी छूटने लगा है। अब मैंने इसको सात से आठ मिनट ढक्कन लगाकर पकाना है। तब तक जब तक के किनारों से तेल ना छूट जाए और एक अच्छा सा मसाला जो है या अच्छी सी ग्रेवी तैयार ना हो जाए टोमेटो और प्याज की। इसको मीडियम आंच पर भूनते हुए तकरीबन छः से सात मिनट हो गए हैं। अब आइए देखते हैं। ये आप देख सकते हैं तेल इसमें अच्छा खासा किनारों पर जमा हो गया है और टोमेटो जो है वो काफ़ी गल गया है, कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। अब मैंने क्या करना है, इसको अभी तक आप देख सकते हैं इसमें प्याज जो है वो टूटी हुई नहीं है या मैश नहीं हुई है। एक्चुअली हम जो है इसके अंदर प्याज को पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन पीस कर डालने से क्या हो जाता है कि ग्रेवी एकदम स्मूथ पेस्ट की तरह बन जाती है। तो उससे बचने के लिए थोड़ा दरदरा सा टेक्सचर आने के लिए मैंने जो है प्याज पीसी नहीं है, बस हमने इसको थोड़ा थोड़ा सा ऐसे मैश कर लेना है स्पून से। ऐसे ये जो लकड़ी का स्पून है, इससे हम ऐसे थोड़ा सा ऐसे दबा दबा के इसको थोड़ी देर तक इसको चला देंगे तो ये प्याज जो है वो उसी कंसिस्टेंसी में या उसी टेक्सचर की हो जाएगी जैसे हमको चाहिए। अब मैंने इसके अंदर ये अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। इसको भी हम दो से तीन मिनट ऐसे ही भूनेंगे साथ में, ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन जो है वो निकल जाए। दो से तीन मिनट इसको भूनने के बाद अब हमने इसके अंदर जो पाउडर्ड मसाले हैं वो एक एक करके डालना है। ये रेड चिली पाउडर जो है, लाल मिर्च पाउडर ये डाल देना है। उसके बाद हमने उसके अंदर हल्दी डाल देना है। उसके बाद हमने उसके अंदर जो जीरा पाउडर और गरम मसाला पाउडर लिया था साथ में आधा आधा चम्मच, वो हमने डाल देना है। और उसके बाद उसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है इस मसाले को। आँच अब मैंने स्लो कर लेनी है ताकि मसाला जले नहीं इसके अंदर, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छे से मिक्स करना है।
सारा पाउडर्ड मसाला मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब आप देख सकते हैं एक अच्छी सी बेहतरीन सी ग्रेवी तैयार हो गई है। अब मैंने इसके अंदर ये जो मैंने मटर रखे हुए थे, ये मैंने इसमें डालना है। और जैसा कि मैंने बताया, मेरे पास मटर जो है वो फ्रोज़न है फ्रीज़र के रखे हुए मटर हैं। आप इसके अंदर अगर फ्रेश मटर इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लेना है। आँच अब मैं इसकी तेज़ कर देती हूँ और इसको मैंने अच्छे से मिक्स करना है। ये सारे मटर मैंने इसके अंदर मिक्स कर दिए हैं। अब उसके बाद मैंने इसमें पानी डालना है। तकरीबन डेढ़ से दो कप ही जो है वो पानी डाल देती हूँ या जितना आपको उसकी ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से आप पानी जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको मिला लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से इसमें मिक्स करने के बाद अब जो है मैंने इसको ढक्कन लगाकर सात से आठ मिनट पकाना है। आ, ये मटर जो है फ्रोज़न है तो इसलिए इसको ज़्यादा पकने की ज़रूरत नहीं है लेकिन अगर आप फ्रेश मटर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको जो है थोड़ी देर आपको पकाना होगा जब तक कि वो गल ना जाए। इसको पकाते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। अब आइए हम इसकी शक्ल देखते हैं। ये ग्रेवी जो है मटर पनीर की तकरीबन तैयार हो गई है। अब इसके अंदर कुछ बचे हुए इंग्रेडिएंट्स डालना बाकी है, वो मैं डाल देती हूँ। जैसे कि ये क्रीम मैंने इसमें डालना है, इसको मैंने थोड़ा चम्मच से चला लिया है। अगर आप फ्रेश क्रीम डालते हैं तो वो भी आप जो है हिलाकर मिक्स करके फिर उसमें डालिए। उसके बाद जो है अब मैंने इस क्रीम को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। क्रीम की वजह से इसका टेक्सचर, इसकी इसका जो इसकी जो रिचनेस है वो नज़र आएगी। ग्रेवी जो है बहुत अच्छी खूबसूरत लगने लगेगी। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लेना है। क्रीम मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर ली है। अब इसके बाद हमने इसके अंदर नमक डालना है। अपनी ज़रूरत के हिसाब से डालिए जितना नमक आपको पसंद हो। उसके बाद मैंने इसके अंदर ये जो कसूरी मेथी रखी थी इसको मैंने डालना है। इसको आप हाथों से थोड़ा सा मसल कर भी डाल सकते हैं या आप ऐसे भी डाल सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। और उसके बाद इसको मैंने अच्छे से मिक्स करना है। अभी तक मैंने इसके अंदर पनीर नहीं डाला है क्योंकि पनीर जो है मुझे इसके अंदर क्रिस्पी जो फ्राई किया हुआ पनीर है वो फ़ौरन जब हम इसको खाते हैं मटर पनीर को, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस वजह से पनीर मैं हमेशा बिल्कुल आखिर में डालती हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करते हैं और इसमें एक उबाल और आ जाए। ये जो क्रीम है और जो कसूरी मेथी है, इसकी खुशबू इसमें आ जाए। उसके बाद मैंने इसके अंदर जो आखिरी बचे हुए दो इंग्रेडिएंट बचे हैं, जो जो कि पनीर है और हरा धनिया है, वो मैंने डालना है। उबाल आने पर अब मैंने इसके अंदर पनीर डालना शुरू करना है। आ, मैं एक साथ इकट्ठे नहीं डाल रही हूँ वरना छींटे उड़ेंगे इसमें से क्योंकि ये बहुत गर्म है तो इसलिए संभाल कर पनीर जो है मैं इसमें डाल रही हूँ।
सारा पनीर हमने इसमें डाल दिया है, इसको मिक्स कर लेते हैं। हमारी ग्रेवी तकरीबन तैयार हो गई है। सिर्फ़ हरा धनिया डालकर हमने इसको एक से दो मिनट पकाना है और ये ग्रेवी बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार है। मटर पनीर जो है, हरा धनिया डालेंगे हम इसके अंदर। जितना आपको पसंद हो उतना डालिए। मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है हरा धनिया, इस वजह से मैं ज़्यादा डालती हूँ। थोड़ा सा गार्निश करते वक्त भी डाल देती हूँ, जब हम सर्व कर रहे होते हैं तब भी डाल देती हूँ। बस अब मैंने इसको ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट पकाना है और चूल्हा बंद कर देना है। दो मिनट पकाने के बाद ये देखिए, ये मटर पनीर की ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार सा मटर पनीर खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको घर पर बनाइए, इसको नान के साथ, रोटी के साथ, पराठों के साथ या आप चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
ये मज़ेदार मटर पनीर आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और स्वीट एंड स्पाइसी को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।